दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण टॉपिक धर्मनिरपेक्षता के संबंध में। इसमें हम धर्मनिरपेक्षता का अर्थ, विशेषताएं, संवैधानिक दृष्टिकोण, धर्मनिरपेक्षता के सकारात्मक एवं नकारात्मक पक्ष, भारतीय और पाश्चात्य धर्मनिरपेक्षता में अंतर और धर्मनिरपेक्षता के समक्ष आने वाली चुनौतियों के बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक धर्मनिरपेक्षता। दोस्तों धर्मनिरपेक्षता एक जटिल और गत्यात्मक अवधारणा है और इस अवधारणा का प्रयोग सबसे पहले यूरोप में किया गया। ये एक ऐसी विचारधारा है जिसमें धर्म और धर्म से संबंधित विचारों को इहलोक संबंधित मामलों से जानबूझकर दूर रखा जाता है, यानी तटस्थ रखा जाता है। धर्मनिरपेक्षता राज्य द्वारा किसी विशेष धर्म को संरक्षण प्रदान करने से रोकती है। भारत में इसका प्रयोग आज़ादी के बाद अनेक संदर्भों में देखा गया और समय-समय पर इस पर विभिन्न परिप्रेक्ष्य में इसकी व्याख्या भी की गई है। दोस्तों अगर हम धर्मनिरपेक्षता का अर्थ निकालें तो कहा जा सकता है कि ऐसा राज्य जिसमें धर्म और राज्य के बीच पृथक्करण होता है, लेकिन धर्मनिरपेक्ष राज्य का अर्थ धर्म विरोधी, धर्म रहित अथवा अनिश्वरवाद नहीं है। अगर हम धर्मनिरपेक्षता का अर्थ समझने का प्रयास करें तो इसको इस प्रकार से जान सकते हैं कि धर्मनिरपेक्ष राज्य प्रत्येक नागरिक को व्यक्तिगत और सामूहिक रूप से किसी भी धर्म को मानने की आज़ादी देता है, यानी राज्य किसी भी व्यक्ति को किसी धर्म विशेष को मानने के लिए बाध्य नहीं करता, बल्कि प्रत्येक नागरिक को अंतःकरण की स्वतंत्रता और अपने धर्म के अनुसार आचरण करने की स्वतंत्रता देता है। धर्मनिरपेक्ष राज्य धार्मिक आधार पर कोई भेदभाव नहीं करता और सभी व्यक्तियों को केवल नागरिक के रूप में देखता है, किसी धार्मिक समुदाय के सदस्य के रूप में नहीं। और धर्मनिरपेक्ष जो राज्य होता है वो काफ़ी हद तक समानता पर आधारित होता है। धर्मनिरपेक्ष राज्य में राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होता, वो न तो किसी धर्म विशेष से संबंधित होता है, न उसमें हस्तक्षेप करता है, न किसी धर्म की उन्नति के लिए कोई सहायता देता है। और दूसरे शब्दों में कहा जाए कि राज्य किसी धर्म को वैधानिक रूप से मान्यता नहीं देता और धर्म को राजनीति से अलग रखता है। आइए जानते हैं धर्मनिरपेक्षता का अर्थ क्या है। बहुत ही महत्वपूर्ण है। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है कि राज्य राजनीति या किसी गैर धार्मिक मामले से धर्म को दूर रखे और सरकार धर्म के आधार पर किसी से कोई भेदभाव न करे। तो धर्मनिरपेक्षता में ये होता है कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा, वो प्रत्येक धार्मिक मामले को जो है राजनीति या किसी गैर धार्मिक मामले से धर्म को दूर रखे और सरकार धर्म के आधार पर किसी से कोई भेदभाव न करे। दूसरी चीज़ ये कि धर्मनिरपेक्षता का अर्थ किसी के धर्म का विरोध करना नहीं, बल्कि सभी को अपने धार्मिक विश्वासों और मान्यताओं को पूरी आज़ादी से मानने की छूट देता है। और धर्मनिरपेक्ष राज्य में उस व्यक्ति का भी सम्मान होता है जो किसी भी धर्म को नहीं मानता। और धर्मनिरपेक्षता के संदर्भ में जो धर्म है वो व्यक्ति का निजी मामला होता है, जिसमें राज्य तब तक हस्तक्षेप नहीं करता जब तक कि विभिन्न धर्मों की मूल धाराओं में आपस में टकराव की स्थिति न हो। आइए देखते हैं धर्मनिरपेक्षता के संदर्भ में जो संवैधानिक प्रावधान हैं वो क्या-क्या किए गए हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। दोस्तों, भारतीय संविधान के परिप्रेक्ष्य में अगर जो देखा जाए तो संविधान के निर्माण के समय से धर्मनिरपेक्षता की अवधारणा निहित थी। और ये अवधारणा कहाँ पर, तो संविधान के भाग तीन में जो मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है उसमें धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो दिया गया है अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक, उसमें जो धर्मनिरपेक्षता की अवधारणा परिलक्षित होती है। भारतीय संविधान में पुनः धर्मनिरपेक्षता को परिभाषित करते हुए बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा प्रस्तावना में पंथ निरपेक्षता यानी securalism शब्द को जोड़ा गया। और यहाँ पर पंथ निरपेक्षता का अर्थ है कि भारत सरकार धर्म के मामले में तटस्थ रहेगी, उसका अपना कोई धार्मिक पंथ नहीं होगा और देश में सभी नागरिकों को अपनी इच्छा के अनुसार धार्मिक उपासना का अधिकार होगा। भारत सरकार न तो किसी धार्मिक पंथ का पक्ष लेगी और न ही किसी धार्मिक पंथ का विरोध करेगी। और पंथ निरपेक्ष राज्य धर्म के आधार पर किसी नागरिक से भेदभाव नहीं करता, बल्कि प्रत्येक व्यक्ति के साथ अपने देश के नागरिक की तरह समान व्यवहार करता है। और भारत का संविधान किसी धर्म विशेष से जुड़ा हुआ नहीं है। आइए जानते हैं धर्मनिरपेक्षता के सकारात्मक और नकारात्मक पक्षों के बारे में। दोस्तों, धर्मनिरपेक्षता की भावना एक उदार और व्यापक दृष्टिकोण प्रस्तुत करती है और इसमें सर्वधर्म समभाव यानी सभी धर्मों के साथ समान भाव, समान विचार, समान विश्वास की भावना से जुड़ा हुआ है। धर्मनिरपेक्षता सभी को एकता के सूत्र में बांधने का कार्य करती है। इसमें किसी भी समुदाय का अन्य समुदायों पर वर्चस्व स्थापित नहीं होता और ये लोकतांत्रिक व्यवस्था को मजबूती प्रदान करती है और धर्म को राजनीति से पृथक करने का कार्य करती है। धर्मनिरपेक्षता का लक्ष्य नैतिकता और मानव कल्याण को बढ़ावा देना है, जो सभी धर्मों का मूल उद्देश्य है। तो ये थे धर्मनिरपेक्षता के जो सकारात्मक बिंदु।
अब आइए धर्मनिरपेक्षता के नकारात्मक पक्ष को भी देख लेते हैं। दोस्तों, भारतीय परिप्रेक्ष्य में धर्मनिरपेक्षता लोग को लेकर ये आरोप लगाया जाता है कि ये पश्चिम से ली गई है, यानी इसकी जड़ें की, इसके जड़ों की उत्पत्ति ईसाइयत में खोजी जाती है। धर्मनिरपेक्षता पर धर्म विरोधी होने का आक्षेप भी लगाया जाता है, जो लोगों की धार्मिक पहचान के लिए खतरा उत्पन्न करती है। लेकिन भारतीय संदर्भ में धर्मनिरपेक्षता पर आरोप लगाया जाता है कि राज्य बहुसंख्यकों से प्रभावित होकर अल्पसंख्यकों के मामलों में हस्तक्षेप करता है, जो अल्पसंख्यकों के मन में ये शंका उत्पन्न करता है कि राज्य तुष्टीकरण की जो नीति है उसको बढ़ावा देता है। ऐसी प्रवृत्तियाँ किसी समुदाय में सांप्रदायिकता को बढ़ावा देती हैं और देश में धार्मिक उन्माद और धार्मिक कट्टरता को इससे बल मिलता है। धर्मनिरपेक्षता को कभी-कभी अति उत्पीड़नकारी के रूप में भी देखा जाता है, जो समुदायों और व्यक्तियों की धार्मिक स्वतंत्रता में अत्यधिक हस्तक्षेप करती है और ये कहीं न कहीं वोट बैंक की राजनीति को बढ़ावा देती है और इससे जो वर्ग विभेद है वो उत्पन्न होता है। तो ये धर्मनिरपेक्षता के नकारात्मक पक्ष थे। अब आइए जानते हैं भारतीय धर्मनिरपेक्षता और पश्चिमी धर्मनिरपेक्षता में क्या अंतर है। तो आप जान लीजिए, भारतीय धर्मनिरपेक्षता और जो यूरोपीय या पश्चिमी धर्मनिरपेक्षता है उसमें कई अंतर हैं। पश्चिमी धर्मनिरपेक्षता धर्म और राज्य के बीच पूर्णतः संबंध विच्छेद पर आधारित है, यानी जो पश्चिम का धर्मनिरपेक्षता का स्वरूप है उसमें राज्य और धर्म के बीच पूरी तरह अलगाव है और भारतीय संदर्भ में ये अंतर धार्मिक समानता पर आधारित है, क्योंकि जो पश्चिम का जो धर्मनिरपेक्षता का स्वरूप है उसमें ये है कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होता है, लेकिन भारतीय संदर्भ में ये माना जाता है कि राज्य दो है, जो है विभिन्न धर्मों के बीच कोई विभेद नहीं करेगा, न तो किसी के विकास के अवसर देगा किसी धर्म विशेष को और न ही किसी धर्म को दबाएगा। पश्चिम में जो धर्मनिरपेक्षता है ये पूर्णतः नकारात्मक और अलगाववादी स्वरूप में दृष्टिगोचर होती है। वहीं भारत में ये समग्र रूप से सभी धर्मों का सम्मान करने की संवैधानिक मान्यता पर आधारित है। तो पश्चिम में जो धर्मनिरपेक्षता का दृष्टिकोण है पूरी तरह से नकारात्मक है, भारत में ये सकारात्मक है और ये सभी धर्मों के उन्नति और विकास का मार्ग प्रशस्त करती है और इसमें किसी धर्म विशेष को बढ़ावा देने का या किसी को किसी धर्म को दबाने का जो है भाव नहीं है।
धर्मनिरपेक्षता के समक्ष कई प्रकार की चुनौतियाँ हैं। जैसे भारत में हमेशा से धर्मनिरपेक्षता का मुद्दा सार्वजनिक वाद विवाद और परिचर्चाओं में मौजूद रहा है। एक तरफ हर राजनीतिक दल धर्मनिरपेक्ष होने की घोषणा करता है, वहीं धर्मनिरपेक्षता के संदर्भ में कुछ पेचीदा मामले हमेशा चर्चाओं में बने रहते हैं, जो समय-समय पर अनेक प्रकार की चिंताओं के साथ धर्मनिरपेक्षता के समक्ष चुनौतियाँ उत्पन्न करते हैं। इनमें मुख्य रूप से उन्नीस सौ चौरासी के जो दंगे हुए थे, उसमें दिल्ली और देश के अन्य हिस्सों में लगभग 2700 से अधिक लोग मारे गए थे। 1990 में हजारों कश्मीरी पंडितों को घाटी से अपना घर छोड़ने के लिए विवश होना पड़ा। वर्ष उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में मुंबई दंगे हुए। 2003 में गुजरात के दंगे, जिसमें मुस्लिम समुदाय के लगभग 1000 से अधिक लोग मारे गए थे। गौ हत्या रोकने की आड़ में धार्मिक और नस्ली हमले होते हैं और नागरिकता संशोधन अधिनियम और national register of citizen bill के खिलाफ देश भर में जो उत्पन्न विरोध और हिंसा हुई थी, ये सब धर्मनिरपेक्षता और भारतीय धर्मनिरपेक्षता के समक्ष ये कई प्रकार की चुनौतियाँ उत्पन्न करते हैं। ये जो उदाहरण हैं, कहीं न कहीं नागरिकों के एक समूह को बुनियादी ज़रूरतों से इसमें दूर रखा गया और इसका परिणाम ये हुआ कि भारत में धर्मनिरपेक्षता समय-समय पर धार्मिक कट्टरवाद, उग्र राष्ट्रवाद और तुष्टिकरण की नीति के कारण शंकाओं और विवादों से घिरी रहती है। तो इसका समाधान किस तरह से किया जा सकता है? आप देखिए कि धर्मनिरपेक्षता संविधान के मूल ढांचे का अभिन्न अंग है, इसलिए सरकारों को चाहिए कि वे इसका संरक्षण सुनिश्चित करें। धर्मनिरपेक्षता अपने यहाँ संविधान के मूल ढांचे यानी फंडामेंटल स्ट्रक्चर जो है हमारा, उसका अंग है। सरकार को चाहिए कि इसका संरक्षण करें। एस आर बोम्मई बनाम भारत गणराज्य मामले में उन्नीस सौ चौरानवे में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा ये निर्णय दिया गया कि अगर धर्म को राजनीति से अलग नहीं किया गया तो सत्ताधारी दल का धर्म ही देश का धर्म बन जाएगा। इसलिए राजनीतिक दलों को सर्वोच्च न्यायालय के इस निर्णय पर अमल करने की आवश्यकता है। इसके अलावा यूसीसी यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी एक समान नागरिक संहिता जो धर्मनिरपेक्षता के समक्ष चुनौती प्रस्तुत करती है, इसको मजबूती से लागू करने की आवश्यकता है। और आप देखिए कि किसी भी धर्मनिरपेक्ष राज्य में धर्म विशुद्ध रूप से व्यक्तिगत मामला है, इसलिए जनप्रतिनिधियों को चाहिए कि वे इसका प्रयोग वोट बैंक के रूप में करने से बचें। निष्कर्ष रूप में क्या कहते हैं? निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि भारतीय राज्य का जो धर्मनिरपेक्ष चरित्र है, इसकी वजह से बरकरार है कि ये किसी धर्म को राजधर्म के रूप में मान्यता नहीं देता है और ये धर्मनिरपेक्षता का सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है। भारतीय राज्य का धर्मनिरपेक्ष चरित्र ये है कि ये किसी धर्म को राजधर्म या राज्य के धर्म के रूप में मान्यता नहीं देता। इस धार्मिक समानता को हासिल करने के लिए राज्य द्वारा अत्यंत परिष्कृत नीति अपनाई गई है और अपनी इस नीति के चलते वो स्वयं को पश्चिम से अलग भी कर सकता है और ज़रूरत पड़ने पर उसके साथ संबंध भी स्थापित कर सकता है।
आप देख सकते हैं, भारतीय राज्यों द्वारा समय समय पर धार्मिक अत्याचार का विरोध करने और राज्य के हित में धर्मनिरपेक्षता के महत्व को समझाने के लिए धर्म के साथ निषेधात्मक संबंध भी स्थापित किया गया है और ये दृष्टिकोण अस्पृश्यता पर प्रतिबंध, तीन तलाक, सबरीमाला मंदिर में महिलाओं के प्रवेश जैसी कार्रवाइयों में स्पष्ट रूप से झलकता है। तो आप जान लीजिए कि निष्कर्ष रूप में ये कह सकते हैं कि अगर भारत के संदर्भ में कहना हो तो भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है और एक विचारक हैं स्मिथ, ये कहते हैं कि भारत उसी अर्थ में धर्मनिरपेक्ष है जिस अर्थ में भारत को प्रजातंत्र कहा जाता है। भारतीय राजनीति और शासन में कई अजनतंत्रीय विशेषताओं के होते हुए भी संसदीय प्रजातंत्र यहाँ कार्यशील है और वह पर्याप्त क्षमता से कार्य कर रहा है। डॉक्टर राधाकृष्णन ने कहा कि मैं अधिकृत रूप से कहता हूँ कि धर्मनिरपेक्षता का धर्म, धर्मनिरपेक्षता का अर्थ अधर्म नहीं है। इसका अर्थ ये है कि हम सभी धर्मों और विश्वासों का सम्मान करते हैं। हमारा राज्य किसी धर्म विशेष से कोई मतलब नहीं रखता है। और स्मिथ ये विचार कहते हैं, स्मिथ का ये विचार कि उचित मालूम होता है कि यदि भारतीय राजनीति में व्यवहारिक रूप से ऐसी बातें दिखाई देती हैं जो धर्मनिरपेक्ष राज्य के प्रतिकूल हैं तो तो भी उससे राज्य की धर्मनिरपेक्षता का अंत नहीं होता। और ये आशा की जा सकती है कि राजनीतिक जागरूकता बढ़ने और जनतंत्री मूल्यों के परवान चढ़ने के साथ धर्मनिरपेक्षता का स्वरूप भी निखरता जाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो, विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी टॉपिक धर्मनिरपेक्षता। इसमें हमने धर्मनिरपेक्षता का अर्थ, विशेषताएं, संवैधानिक दृष्टिकोण, धर्मनिरपेक्षता के सकारात्मक और नकारात्मक पक्ष, भारतीय और पाश्चात्य धर्मनिरपेक्षता में अंतर, धर्मनिरपेक्षता के समक्ष आने वाली चुनौतियों और उससे निपटने के प्रमुख उपायों के बारे में जाना। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है, आप इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।